मैंनपुरी शेत्र के थाना बेवर में ग्राम प्रयाग पूर दिखत मई की प्रधानी की रंजिश को लेकर दो पक्छों में आपस में विवात पहले सी ही चल रहा है। उसके पास सेमी राइफल 315 राइफल पिस्टल रिवॉल्वर असले हैं जो चुनाव के दोरान भी उसने जमा नहीं किये। उस बात को टाल दिया लेकिन आए दिन गाली गलोस कर रहा। विवेक गजेंदर सिलेश आदी लोग थाना बेबर आकर रिपोर्ट दरज कराई। पुलिस ने गायलों को उपचार हेतु भेज दिया है। जिस दिन से बोट परे हैं जिस दन बोट पड़ा ही रहा है इसी दिन से ये मार ने तम की सब को दे हरा हूँ आपको तो गजह रहा हैं। जो हमारे बो virgin e s Уं को मार रेंगे, आम इनको मार रहं जूए हम इनको मार देंगे वर ग्ली को अलोज करता आहा है, अरबार करता रहता है, तो इसकी बदाश करते है जिस दन बोट ले थी, इस दिन मैं जीत कई तो इसने है 5 फार कर दो राखल से तो हम लोग बोले कोई बार नहीं, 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 कोई बार नही पर यह पुलिस बाले पता नहीं बिचे थे क्या आते तो इनने वना कुछ बोलाई नहीं उनसे प्रागपर पर दिन से हम लोग जीते हैं उसने लोगों ने अराम कर दिया जाली, जिलोज, दमकियां, हमारे घरपरवारी उनको दमकियां तो फपड़ी अड़ा देंगे, के इसाले गोली बार देंगे, सील कर देंगे, ऐसी बत्मीजी कर रहे हैं, और तीन कारीक को इनों नों ने पता निकिस वज़े से ने फारिंग भी की है, तो हमें उससे कोई ले किस ने की मद्धिमी जी ने, मिती शकुमार, सनोफ राम प्रकास, जनेरे सनोफ अतर सिंग, किस गाहों नबासी हो, ग्राम प्रियागपुर, आप प्रेवत, जला महिनपुरी, आप कोई है, हम साब परदान के अमपती है, क्या नाम आपका, नीते सिंह यादव, किस गाहों स ग्राम प्रियाग पुर। जिन्दा नहीं छोड़ेंगे उदर से यह आई रहे इतनी जहां बलीभी सिंग के घर में घुजगे हैं मारपीट की इसे में चोटे आईगे परवारी हैं परवारी आए अधिमी था अधिम था अधिवर था अच्छा क्या नाम आपका रच्छपाल सिंग किस गांग नवास ही है कि कब की घटना है आज सब्सक्राइब यह आद घंटा पहली है